C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में Hindi की पाठ्यपुस्तक दूर्वा भाग एक।
पहला पाठ, कलम, पृष्ठ संख्या एक से पाँच तक। प्रस्तुत है पाठ कलम। अ, न में आ की मात्रा ना, र, अनार। अ अ की मात्रा म, आम। म, क में आ की मात्रा न, मकान। न, ल, नल। अब आप पहचानो और बोलो। क
क,
का,
का,
ल,
ल,
ला,
ला,
म,
म,
मा,
मा,
र,
र,
रा,
रा,
न,
न,
ना,
ना,
अ,
अ,
आ।
आ।
अब सुनो और बोलो। आम,
आम,
काम,
काम,
नल,
नल,
नाम,
नाम,
दाम,
दाम,
कान,
कान,
नाक,
नाक,
माल,
माल,
लाल,
लाल,
गाल,
गाल,
काला,
काला,
नाला,
नाला,
माला,
माला,
मामा,
मामा,
नाना,
नाना,
अनार,
अनार,
कमल,
कमल,
कलम,
कलम,
नमक,
नमक,
कदम,
कदम,
कमरा,
कमरा,
कमला,
कमला,
कमान,
कमान,
मकान,
मकान,
समान।
समान।
अब इन वर्णों को लिखने का अभ्यास करिए। अ, आ, क, ल, म, र, न। यहाँ पर कुछ चित्र दिए हुए हैं। आप इन चित्रों के अधूरे नाम पूरे करें। सबसे पहले यहाँ पर नाक का चित्र है। ना रिक्त स्थान। यहाँ पर माला का चित्र है। मा रिक्त स्थान। और यहाँ पर मकान का चित्र है। म रिक्त स्थान न। यहाँ पर एक घड़े का चित्र है। इसमें वर्ण हैं म, ल, न, आ, र, अ, क, अ की मात्रा। अब इन वर्णों और मात्रा से शब्द बनाओ। जैसे दो वर्ण वाले शब्द न, ल, नल और तीन वर्ण वाले शब्द जैसे क, ल, म, कलम। मौखिक पाठ। यहाँ कुछ चित्र दिए गए हैं। उनके लिए आपसे प्रश्न पूछे जाएँगे और आपको उनका उत्तर देना है। यहाँ कलम का चित्र है। यह क्या है?
यह कलम है।
यहाँ आम का चित्र है। यह क्या है?
यह आम है।
यहाँ पर मकान का चित्र है। यह क्या है?
यह मकान है।
यहाँ पर कमरे का चित्र है। यह क्या है?
यह कमरा है।
अब मैं वाक्य बोलूँगा और आप इसे दोहराएँगे। यह कलम है।
यह कलम है।
यह मकान है।
यह मकान है।
यह अनार है।
यह अनार है।
यह कान है।
यह कान है।
यह कमरा है।
यह कमरा है।
अब मैं दूर की वस्तुओं की ओर संकेत करते हुए वाक्य बोलूँगा और आप उन वाक्यों को दोहराएँगे। वह कलम है।
वह कलम है।
वह मकान है।
वह मकान है।
वह अनार है।
वह अनार है।
वह कमरा है।
वह कमरा है।
अब मैं पास की तथा दूर की वस्तुओं की ओर संकेत करते हुए आपसे प्रश्न पूछूँगा और आपको उनका उत्तर देना है। पास में कलम का चित्र है। यह क्या है?
यह कलम है।
दूर नल का चित्र है। वह क्या है?
वह नल है।
योग्यता विस्तार। एक, शिक्षण बिंदु में दिए गए सभी वर्णों तथा मात्राओं को लिखने का अभ्यास करें। दो, विद्यार्थी क, म, न, र, ल, अ, आ और आकार की सहायता से अन्य शब्द बनाएँ।
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार।